tonk की रैली में प्रधानमंत्री NarendraModi ने पुलवामा हमले पर बड़ा बयान दिया। उन्होंने कहा कि आतंकवाद की फैक्ट्री पर ताला लगाने का काम अगर उनकी सरकार के ही हिस्से है तो ऐसा ही सही। आज आतंक के खिलाफ एक व्यापक मत बन चुका है। प्रधानमंत्री ने कहा कि आतंक के गुनाहगारों को सजा देने के लिए हर मोर्चे पर मजबूती के साथ आगे बढ़ रहे हैं।
मोदी सरकार पर और मां भवानी के आशीर्वाद पर भरोसा रखिए। इस बार सबका हिसाब होगा, हिसाब पूरा होगा। आपका ये प्रधान सेवक इसी काम में जुटा है। दुनिया में तब तक शांति संभव नहीं है जब तक आतंक की ये फैक्ट्री ऐसे ही चलती रहेगी। आतंक की इस फैक्ट्री पर ताला लगाने का काम भी अगर मेरे ही हिस्से लिखा है तो ऐसा ही सही।
पीएम मोदी ने पाकिस्तान को सख्त चेतावनी देते हुए कहा कि ये नया भारत है और नए भारत की नीतियां भी नई हैं। आतंकवाद का सर कुचलने में सरकार पीछे नहीं हटेगी।
ये संकल्प सिर्फ मोदी का नहीं है, 130 करोड़ हिंदुस्तानियों का है, क्योंकि ये राजनीति से ऊपर राष्ट्रनीति का, राष्ट्र की सुरक्षा और स्वाभिमान का सवाल है। अब ये बदला हुआ हिंदुस्तान है। ये दर्द सरकार चुपचाप नहीं, ये दर्द सह करके हम चुपचाप नहीं बैठते। हम आतंक को कुचलना भी जानते हैं। ये नई रीति और नई नीति वाला भारत है।
पीएम मोदी ने पाकिस्तान के प्रधानमंत्री पर भी तंज कसा। उन्होंने कहा, इमरान खान से गरीबी से लड़ने को लेकर बात हुई थी, तब उन्होंने कहा था कि पठान का बच्चा हूं। अब देखता हूं कि वो अपनी बात पर कितने खरे उतरते हैं। Bureau report, APN.
तो प्रधानमंत्री ने लोकसभा चुनाव की शुरुआत तो अपनी Rajasthan के tonk से की है। चुनावी बिगुल फूका, वहां पर भारी तादाद में युवा नजर आए। प्रधानमंत्री ने पुलवामा में हुए आतंकी हमले को लेकर भी चर्चा की और साथ ही कहा कि जो देश है वो आतंक के खिलाफ है।